Good evening everybody, let's crack UPSC CSE Hindi में आप सभी का भरपूर स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं, यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम में CSAT ने अपने एवरेस्ट की जो ऊंचाई है कठिनाइयों के स्तर में उसे प्राप्त कर लिया है। तो अब क्योंकि उससे भी ऊंचा कोई अगर कठिनाइयों का स्तर होगा, उसको पूरा करने के लिए मैं आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। इस बार Number System के टॉपिक को और भी ज्यादा गहराई के साथ तैयार कराने के लिए मैं अभी केवल इतना वादा करता हूं कि CSAT में पूरा सिलेबस आप भी सच्चाइयों से अवगत है, मैं भी सच्चाइयों से अवगत हूं कि कंप्लीट तो नहीं होगा, लेकिन मैं Number System नाम का जो टॉपिक है इसका पूरी गारंटी देता हूं कि Number System बहुत ही बारीकी के साथ, बहुत ही विस्तार पूर्वक हम इसमें कवर करेंगे। हम कोशिश करेंगे कि एक से डेढ़ घंटे की प्रॉपर क्लास हो और जिसके माध्यम से Number System कवर हो जाए। Number System लगभग पंद्रह दिन का आप मुझे पूरा टाइम देंगे, पंद्रह दिन आप हटेंगे नहीं मेरे स्क्रीन के सामने से। अपने आप से वादा करेंगे कि इस बार अंतिम रूप में गणित सीख कर जाते हैं। यूपीएससी दे ना दे, लेकिन गणित सीख लेते हैं। आखिर है क्या ये विषय? जब दुनिया की इतनी भर की बातें आपने सीख ली, दुनिया के दुख दर्द देख लिए, ताने देख लिए, तो यह विषय कौन सी तकलीफें जीवन में लाएगा? यह किसी का बुराई करने का टाइम या किसी की तारीफ करने वाली चर्चा तो है ही नहीं। पूरी तरह से केवल और केवल हमें प्रयास करना है। कोई भी विद्यार्थी स्क्रीन के सामने खाली नहीं बैठेगा, हाथ में पेन और कागज अपने साथ रखेंगे। मैं बीच-बीच में सवाल भी देता रहूंगा। सिलेबस समझाने की मैं शॉर्ट में पांच मिनट का टाइम लूंगा, जिसमें सिलेबस मैं गणित के बारे में समझा देता हूं। और आज ही हम युद्ध स्तर पर इस विषय का शुभारंभ करेंगे, क्योंकि जितना मुझे लगता है कि मुझसे ज्यादा सिलेबस तो पूरी तरह से आ, किसी ने भी नहीं इतना दिया होगा जितना सिलेबस पर चर्चाएं हमने की है। आ, कुछ लोग जैसे कह रहे हैं कि क्या प्री 2023 दोबारा होगा, तो देखो भाई, यूट्यूब पर जो आजकल छपरी लोग आ गए हैं, छपरी मतलब मैं कहूंगा कि गंदे लोग आ गए हैं, बात है मतलब बात इतनी सी होगी पर उसको दिखाएंगे इतना कुछ कि ऐसा हो जाएगा। आपको लगता है कि इतनी बड़ी परीक्षा का पुनर्आयोजन हो पाएगा? और मैं तो खुश रहूंगा कि अगर पुनर्आयोजन हो तो मेरी सबसे पहली शुभकामनाएं हैं आप सभी को। कोई साधारण संस्था नहीं, कोई साधारण परीक्षा नहीं है, कुछ लोग अपने थंबनेल को अट्रैक्टिव और विद्यार्थियों को पूर्ण रूप से गवार साबित करने के लिए इस प्रकार की कल्पनाओं में लिप्त है। आप अपनी मेहनत के स्तर को ऊंचा करिए, इस परीक्षा का केवल यही समाधान है। आप लड़िएगा, आप पूरी तरह से न्याय की मांग करिएगा, लेकिन आप तैयारी में पिछड़ मत जाइएगा। पता चल रहा है कि किसी के लिए और अपने लिए न्याय मांगते मांगते कब हम अन्याय का शिकार बन गए, तैयारी न करने के कारण हम नहीं बता सकते कि ये परिणाम कब आ जाएंगे। इसलिए कोशिश करिए केवल मेहनत करने की। जिस समय आपको लगेगा कि अब आपके विकल्प नहीं रहे तो राजनीति आपके लिए खुली पड़ी हुई है। आपके पास देश की व्यवस्था और दबाव समूह के रूप में काम करने के लिए विकल्प बने हुए हैं, वो सारे खुले विकल्प है। लेकिन अपनी तैयारी में कमी रखना या अपनी तैयारी में कमजोर पड़ना कहीं से कहां तक एक अच्छे प्रतिस्पर्धी के लिए बेहतर नहीं है। तो आइए हम भी उद्घोष करते हुए युद्ध स्तर पर मेहनत करते हैं। पिछले कई लंबे समय से चार महीनों से लगातार मैराथन कक्षाएं मैंने दी आप लोगों को, वो रिवीजन की कक्षाएं हो या वह अभी कंसेप्चुअल पॉलिटी और आईआर की जैसे कक्षाएं मैंने आपको दी है। मैं पुनः दावा कर रहा हूं, आप लोग जितने मुझे सुन रहे हैं, आप पॉलिटी की अभी मैंने जो चार पार्ट में क्लास दी है, पांचवा पार्ट थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि मैं मेंस के कामों में भी व्यस्त हूं, तो वो क्लास आप करके देखिए, आईआर की क्लास करके देखिए और मुझे जरूर बताइए कि सच में आपको मुफ्त में इससे बढ़िया भी कंटेंट कहीं मिला था। मुफ्त छोड़ दीजिए, पैसे देकर भी मिल गया था तो मुझे सूचित करिएगा, मुझे भी तो पता चले कि पैसे देकर भी कौन व्यक्ति सच में ईमानदारी से काम कर रहा है। तो आप केवल और केवल मेहनत पर भरोसा करिए, अपने कामों पर भरोसा करिए, इधर उधर की बकवास कम करते हैं और सीधा बिंदु पर आते हैं आज के CSAT की पहली क्लास पर। एक मिनट का यहां पीडीएफ फिर आ गए कुछ कलेक्टर, पीडीएफ कलेक्टर। ये CSAT की बात है, CSAT में कोई पीडीएफ वीडीएफ नहीं होता है, जो क्लास में हुआ वहीं पर खत्म, अपनी कॉपी में आप नोट्स बनाते चलेंगे। तो प्लीज कोई पीडीएफ वीडीएफ की मांग नहीं करेगा। जिसको सच में पढ़ना है, जिसको लगता है कि उसकी औकात है यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम को क्वालिफाई करने की, वो अपनी कॉपी पेन के बलबूते आगे बढ़ेगा। बाकी जितने भी लोग पीडीएफ कलेक्टर हैं, मेरे हिसाब से टेलीग्राम चैनल जी भर के भरा पड़ा है मेरा वाला, जिसमें आपको जी भर के पीडीएफ मिलेंगे। आप संभालिए और उसको बेहतर फ्रेम में रखकर अपने नाती पोतियों को उपहार में दीजिएगा। कुछ गंदे लोगों को पुनः मैं एक और बात समर्पित कर रहा हूं, क्योंकि उन्होंने एक अफवाहें फैला के रख दी है। कुछ नए लाल लालियों को लगता है कि CSAT में अंग्रेजी भी पढ़ना होता है, तो मैं आपको बता दूं कि CSAT में कोई अंग्रेजी नाम का विषय नहीं है। कॉम्प्रिहेंशन जिसको हम गद्यांश कह रहे हैं, वो जितना अंग्रेजी में मिलेगा उतना हिंदी में मिलेगा।
कोई इंग्लिश नाम से आपको चीजें नहीं पढ़नी होती हैं। कुछ गंदे लोगों ने इस तरीके की अफवाहों के कारण भी हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों को डरा के रखा हुआ है। केवल और केवल जो चीज हिंदी में रहेगी, जो चीज अंग्रेजी में रहेगी, दूसरी भाषा में मतलब हिंदी में भी वह रहेगी, तो कोई स्पेशल अंग्रेजी की जरूरत नहीं है। अब हम CSAT में आज जो शुरुआत करने जा रहे हैं उसका नाम है मैथमेटिक्स, गणित का विषय। लेकिन अगर आप मुझसे कहें कि सर ये गणित का जो विषय आप हमें बता रहे हैं, क्या हम यहां गणित पढ़ने वाले हैं? तो जी नहीं, हम गणित विषय में लगभग 22 टॉपिक हैं जो कि यूपीएससी ने पूछे हैं। उनमें से अभी केवल पहला टॉपिक का टारगेट रख रहे हैं जो कि काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, जिसका नाम है Number System, संख्या पद्धति, जिसको हम कह सकते हैं कि भाई सवाल Number System के पूछे जाते हैं। Number System बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। वैसे तो मैं सजेशन दूंगा कि कोई किताब मत पढ़ना, मुझे ही ईमानदारी से फॉलो करना, काम हो जाएगा। लेकिन अगर आपका मूड है कि नहीं सर मेरे पास जेब में पैसे हैं, आप बताएं कि मैं कहां खर्च करूं, तो मैं आपको कई किताबों की लिस्ट बता रहा हूं। बड़ी फेमस किताब है Number System के लिए, क्वांटम कैट में जो बड़ी फेमस किताब के रूप में जानी जाती है, सर्वेश कुमार की क्वांटम कैट Number System थोक के भाव में दिया हुआ है। जी भर के सवाल मिलेंगे, सारे सवाल मिलेंगे जो यूपीएससी पूछना चाहती है। उसके बाद यदि आपको लगता है कि नहीं सर ये तो बहुत ही हाई ब्रांडेड वाली किताब हो गई, थोड़ा मध्यम वर्ग की इकोनॉमी क्लास बताइए, तो आर एस अग्रवाल की किताब होती है। पर यदि आप सच में यूपीएससी देना चाहते हैं तो आप केवल मुझे ध्यान से सुन लेना, आपके Number System में कहीं से कहां तक कोई तकलीफ नहीं आएगी। Number System जिसमें हमें remainder theorem, unit digit concept, divisibility rule से लेकर कई प्रकार के नियमों को पढ़ना होता है, हम उसे इस चैप्टर में कवर करते हैं। ये चैप्टर पूरी तरह से ट्रिकी है, मतलब आपको सीखना है कि ऐसे भी होता है, ऐसी भी जादुई चीजें इस दुनिया में उपस्थित है। तो आज हम इस Number System का पहला टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, इस Number System का पहला कंसेप्ट स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है रिमाइंडर थ्योरम। हमारे यूपीएससी के पेपर बनाने वाले को मैं आज की कक्षा समर्पित करता हूं, डेडिकेट करता हूं कि भगवान उसकी आत्मा को शांति दे, क्योंकि उसने पिछले साल शेष फल के सवाल इतने पूछे जैसे उसके जीवन में कोई और फल बचा ही नहीं था, केवल शेष फल बचा था। इसलिए रिमाइंडर थ्योरम से ही शुरुआत कर रहे हैं कि हमें कैसे सवाल बनते हैं और किस तरीके से इन रिमाइंडर थ्योरम के प्रश्नों को हम हल कर सकते हैं। रिमाइंडर थ्योरम में लगभग छह से सात कंसेप्ट है। छह से सात कंसेप्ट के बाद दुनिया जहान में जितने रिमाइंडर थ्योरम के सवाल आएंगे उसके लिए मैं उपस्थित हूं। हम देख लेंगे कि उसकी औकात कितनी है कि हमारे से सवाल हल ना हो सके। देखेंगे क्या वो ऐसा प्रश्न बना सकता है अब जो हमसे हल ना हो सके। तो शुरुआत करते हैं रिमाइंडर थ्योरम की। ध्यान देंगे सभी लोग। मैं ये बात मानते हुए शुरुआत कर रहा हूं, ये बात मानते हुए शुरुआत कर रहा हूं कि आज मेरे सामने जितने लाल लाली बैठे उनके जीवन में आज पहली बार ही गणित नाम का यह विषय अवतार ले रहा है और वे अपने मस्तिष्क में उसे प्रवेश कराने के लिए आतुरित है। तो बिल्कुल शून्य से प्रारंभ करते हैं कि रिमाइंडर का मतलब क्या होता है, शेषफल किसे कहा जाता है। जब हम किसी संख्या को किसी अन्य संख्या से विभाजित करते हैं, जैसे 75 को 9 से डिवाइड करते हैं, तब हमारे सामने कुछ आंकड़े उपस्थित होते हैं, जिसमें इस संख्या को हम कहते हैं कि भाई ये डिवाइड कर रहा है तो ये डिवाइजर है, डिवाइजर। अगर मैं हिंदी में गलती करूं तो मुझे बताते चलेंगे। ये भाजक कहलाता है, ये भाजक कहलाता है, ये भाज्य कहलाता है, डिविडेंड कहलाता है, ये क्वोशंट कहलाता है, भागफल कहलाता है और ये महोदय शेष फल कहलाता है। इसको रिमाइंडर के नाम से जाना जाता है। रिमाइंडर क्या होता है? किसी भी संख्या में वह अतिरिक्त संख्या, वह अतिरिक्त संख्या जिसे घटाने पर, जिसे घटाने पर हमें एक छोटी संख्या प्राप्त होती है, छोटी संख्या प्राप्त होती है जो भाजक से पूर्ण विभाजित होती है, भाजक से पूर्ण विभाजित होती है। Remainder is extra number. Whenever we subtract from the dividend, we got a smaller number which perfectly, completely divisible by divisor. इतनी शुद्ध अगर परिभाषा न समझ में आए तो घबराना नहीं। जीवन इतना सा ही है कि एक्स्ट्रा नंबर होता है, अगर इसको हटा दो तो हमें एक ऐसा नंबर मिलेगा, 75 में से 3 हटा दो तो हमें एक ऐसा नंबर मिलेगा जो पूरी तरह से डिवाइड होगा और उस दिए गए नंबर से छोटा होगा। दो शर्तें पूरी होनी चाहिए कि वह अगर घटा दिया जाएगा तो उससे छोटा नंबर मिलेगा और वो पूरी तरह से डिवाइड होगा। हम उसे कहते हैं कि वह एक रिमाइंडर होगा, वह एक शेषफल होगा। तो शेषफल की परिभाषा के बाद अब हम जीवन का प्रारंभ करते हैं पहले कंसेप्ट से। पहला कंसेप्ट लिखेंगे रिमाइंडर थ्योरम में। रिमाइंडर थ्योरम का टाइटल डालेंगे शेषफल की संकल्पना। शेषफल की संकल्पना। पहला पॉइंट, पहला पॉइंट लिखेंगे सभी लाल लाली। शेषफल के प्रश्नों में, शेषफल के प्रश्नों में सरलीकरण की अनुमति नहीं होती। सरलीकरण की अनुमति नहीं होती। In the remainder question, English medium वाले भी लिखते चलेंगे, in the remainder question simplification is not allowed. सरलीकरण की अनुमति नहीं होती। शेषफल के प्रश्नों में सरलीकरण की अनुमति नहीं होती। सिंप्लीफिकेशन नहीं हो सकता। हो सकता है अगर कर रहे हैं तो क्या करना होगा वो बता रहा हूं, लेकिन पहला नियम रिमाइंडर के प्रश्नों का पुनः ध्यान देंगे, सरलीकरण की अनुमति नहीं होती। सर इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है मेरे लाल लालियों, 30 को डिवाइड कर रहे हैं 20 से, 30 को डिवाइड कर रहे हैं 20 से, और मैंने आपसे पूछा कि बताओ शेष फल का मान क्या होगा। शेष फल का मान मैंने आपसे कुछ नहीं पूछा, मैंने पूछा है कि tell me the remainder value, मुझे बताइए कि शेषफल क्या आएगा। तो कोई भी महान शख्स यह प्रयास नहीं करेगा कि जीरो से जीरो कैंसल हो गया, दो से तीन एक बार कैंसल हो गया सर, एक बार कट गया और एक बार एक शेषफल बच गया, तो हम कहेंगे कि यह गलत है। आपको मेरे लाल लालियों 30 को 20 से ही डिवाइड करना पड़ेगा और शेषफल बताना पड़ेगा कि 10 होगा महोदय, 10 रिमाइंडर आएगा, यह सही जवाब होगा। रिमाइंडर एक नहीं आएगा, रिमाइंडर 10 आएगा। क्यों आएगा सर? क्योंकि शेषफल के प्रश्नों में सरलीकरण की अनुमति नहीं होती है। In the remainder question simplification is not allowed, क्योंकि अगर आपने सिंप्लीफिकेशन कर दिया तो आपने वास्तविक संख्याओं को विभाजित करने का प्रयास ही नहीं किया है, आपने छोटी संख्याओं को विभाजित किया है, तो फिर आपका रिमाइंडर ओरिजिनल नहीं आएगा। पर अब एक बड़ा सवाल हुआ कि सर ठीक है, आप कह रहे हैं लेकिन एक बड़ी संख्या हुई और सरलीकरण करके हम अगर उत्तर निकाले तो क्या गलत है? तो हमने कहा कि भाई गलत ये होगा कि आपने नंबरों को छोटा करके हल किया है। तो आप क्या करेंगे, ध्यान से सुनना। मान लीजिए कि आपने सरलीकरण किया था, आपने कहा सर शेषफल पूछा तो मैंने सरलीकरण कर दिया और मैंने कहा कि भाई दो से एक बार डिवाइड हुआ तो वो तो भागफल हुआ, पर एक बच गया, एक बच गया, वो एक शेषफल था। तो इसके लिए आपको यह ध्यान देना है कि अच्छा मैंने सरलीकरण में 10 से विभाजित किया था दोनों को, तो मुझे भागफल जो शेषफल आएगा उस शेषफल को उतने से गुना करना पड़ेगा और अंतिम रूप से ये शेषफल आएगा। ये दूसरा तरीका हुआ रिमाइंडर निकालने का। ये दूसरा तरीका है शेषफल ज्ञात करने का। मतलब क्या हुआ सर, यदि सरलीकरण कोई विद्यार्थी अपना रहा हो तो जब वो शेषफल निकाले, रिमाइंडर निकाले, तो जितने से सिंप्लीफाई किया था, जितने से सरलीकृत किया था, उतने से गुना कर दे शेषफल में, उतने से मल्टीप्लाई कर दे रिमाइंडर में, तो उसे ओरिजिनल रिमाइंडर मिल जाएगा, उसे एक्चुअल रिमाइंडर मिल जाएगा। और अगर एक्चुअल रिमाइंडर मिल गया तो वो उसका उत्तर होगा। पर यह बात कहां लागू होगी? केवल रिमाइंडर के प्रश्नों में। ध्यान से सभी लोग मेरी बात पुनः सुनेंगे। मैंने आपसे रिमाइंडर पूछा है, शेषफल, नहीं तो दो महीने के बाद तीस बटे बीस बराबर दस। पिताजी पूछ रहे कि बहुत बढ़िया बेटा, ऐसे ही आईएएस बनोगे तुम, तीस बटे बीस बराबर दस, ये तो पहली बार ही पता चला मुझे। तो तुम्हें बताना होगा कि महान शख्स जो दस को आरोप लगा रहा है वो शेष फल की बात चल रही है, भागफल नहीं है, वो रिमाइंडर है, वो शेष फल है वो। पुनः एक और सवाल रख रहा हूं आपके सामने, इधर ध्यान देना, सरलीकरण की अनुमति नहीं होती है। मान लीजिए कि मैंने आपसे प्रश्न पूछा कि 75 75 डिवाइड बाय 30, बताइए लाल लालियो शेष फल क्या आएगा? What is the value of remainder? शेष फल का मान क्या होगा? बहुत बढ़िया, अद्भुत, क्या बात है, सभी के उत्तर एक साथ।
इसी को कहते हैं सीखना। अगर आपको ये क्लास में बात सीखते आ गई तो Number System और क्या है, यही तो है। तो आपने कहा कि महोदय अभी आपने बताया सरलीकरण नहीं कर सकते, तो पहला तरीका तो यह हुआ कि आपने डायरेक्टली डिवाइड करके शेषफल निकाल दिया। दूसरा तरीका यह हुआ कि आपने 15 से सरलीकृत किया कि 15 दो तीस, पंद्रह पांच पिचहत्तर, पांच बटे में दो, दो दुना चार, तो हम कहेंगे कि दो दुनी चार या दो गुना दो, चार, रिमाइंडर आया वन। पर ओरिजिनल रिमाइंडर के लिए क्योंकि हमने इसको 15 से सिंप्लीफाई किया था तो 15 का मल्टीप्लाई करके ओरिजिनल रिमाइंडर निकाल दिया, शेषफल ज्ञात किया कि ये रिमाइंडर होगा, ये शेषफल होगा। अगला सवाल देखते हैं, देखें कितने लोग सच में मेरी बात समझ पाए हैं। एक हजार बटे में तीन सौ, बताइए लाल लालियो कि शेषफल का मान क्या होगा? What is the value of remainder? बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही खूबसूरत, क्या बात है। रिमाइंडर का मान क्या होगा? तो हम कहेंगे कि सर अगर हम सिंप्लीफाई करें इसको तो सिंप्लीफाई करने पर तीन तीन नौ, रिमाइंडर आया एक, लेकिन क्योंकि सौ से सिंप्लीफाई किया, दो जीरो का हमने हटा दिए थे तो दो जीरो वापिस लगा दिए, हम कहेंगे कि शेषफल सौ आया। और अगर आप नहीं सिंप्लीफाई कर रहे हैं तो फिर डायरेक्टली बता दीजिए तीन सौ तीन नौ सौ, सौ रिमाइंडर आएगा, सौ शेषफल आएगा। एक और आखिरी सवाल देख रहे हैं, एक और आखिरी बात देख लेते हैं। सेवेंटी बाय फोर्टीन तो रिमाइंडर क्या होगा? सेवनटीन बाय फोर्टीन तो रिमाइंडर क्या होगा? क्या बात है। सबसे पहले प्रखर दुबे का उत्तर।
तो आंसर आएगा हंड्रेड परसेंट जीरो, क्योंकि अगर कोई संख्या पूरी तरह से विभाजित हो जाए तो रिमाइंडर नाम की कोई बात ही नहीं रहेगी, क्योंकि पूरा पूरा डिवाइड होने का मतलब शेष फल कुछ बचेगा ही नहीं। तो पहला कंसेप्ट सभी तक पहुंच चुका है। पहला कंसेप्ट था शेष फल के प्रश्नों में सरलीकरण की अनुमति नहीं होती, हम सिंप्लीफिकेशन नहीं कर सकते, लेकिन अगर सिंप्लीफिकेशन किया तो जितने से सिंप्लीफाई किया था उतने का रिमाइंडर में मल्टीप्लाई करो ताकि एक्चुअल रिमाइंडर मिल सके। आगे बढ़े, क्लियर है पहला कंसेप्ट, बिल्कुल भी कोई कंफ्यूजन नहीं है। सिंप्लीफाई अगर करना है तो रिमाइंडर में उतना मल्टीप्लाई करना पड़ेगा जितने से सिंप्लीफाई किया था। आइए दूसरे कंसेप्ट पर आते हैं। यदि दूसरा कंसेप्ट शेषफल के प्रश्नों में, शेषफल के प्रश्नों में यदि अंश का मान, अंश का मान हर से छोटा है, अंश का मान हर से छोटा है तो शेषफल हमेशा अंश के बराबर होगा, अंश के बराबर होगा। मेरे लाल लालियो, तुम्हारे जीवन में ऐसी कोई संख्या आ जाए तो इसको कहते हैं अंश, न्यूमरेटर, और इसे कहते हैं हर, डिनोमिनेटर। अंग्रेजी में दोहरा देते हैं। In the remainder question if numerator value is less than denominator, in the in the remainder question if numerator value is less than denominator then the remainder is always equal to numerator. यदि ऊपर की वैल्यू छोटी है, क्या बताना चाह रहा हूं मैं, बिल्कुल improper fraction, proper fraction, improper नहीं, प्रॉपर फ्रैक्शन। अगर ऊपर की वैल्यू छोटी है और नीचे की वैल्यू बड़ी है तो रिमाइंडर का मान हमेशा ए के बराबर ही होगा, जो भी ऊपर होगा। ज्यादा घबराओ नहीं, इतना गणिती भाषा नहीं पढ़ते, साधारण जीवन जीते हैं कि ऊपर और नीचे में यदि ऊपर वाली वैल्यू नीचे से छोटी है तो वो तो डिवाइड ही नहीं हुआ, डिवाइड ही नहीं हुआ तो जितना ऊपर दिया है उतना ही रिमाइंडर आ जाएगा। ध्यान से समझेंगे मेरी बात। चालीस बटे में पचास या चार बटे पांच, पहला सवाल देख लेते हैं। अब भाई पांच को पांच से चार डिवाइड ही नहीं होता, चार को डिवाइड करने जाएंगे पांच से तो डिवाइड होगा ही नहीं। आप कहेंगे सर दशमलव आठ आएगा, भाई दशमलव आठ आएगा ये तो नियरेस्ट वैल्यू हुई ना, हम तो एग्जैक्ट वैल्यू हुई ना, हमें ऐसी कोई वैल्यू नहीं चाहिए भागफल की, हमें तो चाहिए वन टू थ्री फोर, उसके बाद जो बच गया वो रिमाइंडर के रूप में शामिल हो जाएगा। तो ये जब डिवाइड ही नहीं हुआ तो हमसे कोई पूछे कि व्हाट इज द रिमाइंडर, आप कह देंगे कि सर रिमाइंडर चार है, क्योंकि वो डिवाइड ही नहीं हो रहा है, क्योंकि वो विभाजित ही नहीं हो पा रहा है। बिल्कुल हमें भागफल इंटीग्रल में चाहिए, डेसिमल में नहीं चाहिए। पुनः रिपीट कर रहा हूं मैं, पुनः रिपीट कर रहा हूं, शेषफल के प्रश्न में यदि ऊपर का मान छोटा है नीचे की तुलना में, तो ऊपर वाली वैल्यू ही शेषफल के बराबर मानी जाएगी। Then numerator is equal to remainder. हम कहेंगे कि जो अंश है वही शेषफल है, क्योंकि विभाजित ही नहीं हुआ। In the remainder question, if numerator value is less than denominator, then remainder is always equal to numerator. बताइए जरा, देखे कितने लाल लाली मेरी बात समझ पाए हैं। 35 divide by 70, what is the value of remainder? 35 बटे 70 शेषफल का मान ज्ञात कीजिए। प्रश्न जरूर लिखेंगे कि शेषफल का मान ज्ञात कीजिए। What is the value of remainder? शेषफल का मान ज्ञात कीजिए। अद्भुत अद्भुत। कुछ लाल लाली दो लिख रहे हैं, सरलीकरण की अनुमति नहीं होती मेरे गंदे लाल लाली, और अगर सरलीकरण कर भी लिया तुमने तो एक रिमाइंडर 35 से सरलीकरण किया था तो भी रिमाइंडर 35 35 ही आएगा, तो भी 35 ही उत्तर आएगा। और इतना करने की जरूरत ही नहीं थी, सीधा 35 लिख देते। क्यों? क्योंकि मैंने नियम लिखवाया, ऊपर वाली वैल्यू छोटी होती है तो वो डिवाइड ही नहीं कर रहा है, जब डिवाइड ही नहीं कर रहा है तो डिक्लेयर कर दो कि ऊपर वाली वैल्यू ही रिमाइंडर है। 200, 200 बाय 300 क्या होगा रिमाइंडर, शेष फल का मान। अभी लग रहा है बड़ा सरल कि सर ये तो बड़े इजी सवाल है, पर यही सवाल एग्जाम में आ जाए तो तकलीफें आ जाती है विद्यार्थियों को। अद्भुत अद्भुत।
बहुत ही खूबसूरत, 200 रिमाइंडर आ जाएगा। ऊपर की वैल्यू छोटी है तो एज इट इज एक लाख डिवाइड बाय पांच lakh, one lakh divide by five lakh, what is the value of remainder? शेष फल का मान ज्ञात कीजिए। पर याद रखना कि मैंने शेष फल पूछा है, दो महीने बाद पता चल रहा है कि आपने उत्तर लिखा है एक लाख और पड़ोसी कंफ्यूज कि ये कौन सा गणित सीख रहा है और कौन है ये महान शख्स जो इसको ऐसा गणित सिखा रहा है कि एक लाख बटे पांच लाख बराबर एक लाख। तो याद रखेंगे हम रिमाइंडर की बात कर रहे हैं, शेष फल की बात कर रहे हैं। तो मुझे पुनः बताइए, क्या आगे बढ़े हम तीसरे कंसेप्ट पर? दूसरा कंसेप्ट क्लियर है कि और प्रैक्टिस करवाऊं? रिमाइंडर के प्रश्न में यदि ऊपर वाली वैल्यू छोटी है तो रिमाइंडर का मान हमेशा ऊपर वाली वैल्यू के बराबर ही होगा। कितना भागेंगे आप, कितना भागेंगे मैथमेटिक्स से, एक बार तो सामना कर लीजिए। अरे भाई, हम ऊपर पहुंचेंगे तो ऊपर वाले से कहेंगे पूरी प्रकृति देखी और विषयों को भी देखकर आए जो प्रकृति ने बनाए नहीं थे, मनुष्य ने बनाए थे। आगे बढ़ते हैं, तीसरे कंसेप्ट पर आ रहे हैं। रिमाइंडर का तीसरा कंसेप्ट लाल लालियो, शेषफल कभी भी कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकता, ऋणात्मक नहीं हो सकता। Remainder never be a negative value. शेष फल कभी ऋणात्मक नहीं हो सकता, संभव ही नहीं है कि रिमाइंडर कभी निगेटिव हो जाए। कभी पॉसिबल है कि आपके पास कोई आम बचे थे, आम बचे थे और आपने कहा मेरे पास माइनस में इतने आम बचे हैं। क्या आप ये कह सकते हैं कि माइनस में कुछ चीज बच सकती है? रिमाइंडर कभी भी निगेटिव नहीं हो सकता है। Remainder never be a negative value. तीसरा concept, remainder never will be negative, remainder कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकता। आइए जरा देखते हैं कितना अद्भुत सवाल बनेगा। अपने मोहल्ले में अगर हवाबाजी करनी हो तो ये सवाल अपने जेब में हमेशा रखना ताकि मोहल्ले में अपना दबदबा बन सके।
ध्यान से समझना जरा। माइनस फिफ्टी, माइनस फिफ्टी संख्या माइनस में दी है, डिवाइड बाय सेवन और सात से विभाजित करना है मेरे लाल लाली, सात से विभाजित करना है। आपसे पूछा गया है what is the value of remainder in this equation. शेष फल का मान ज्ञात कीजिए, शेष फल का मान। ऑप्शन भी दे देता हूं मैं, ऑप्शन भी देता हूं आपको। Minus one plus one minus six plus six. What is the value of remainder? Minus पचास बटे में सात। मोहल्ले में, अपने गांव में, अपने एरिया में गणित में हवाबाजी करने वाला सवाल। यह सवाल आप गणित के मास्टरों से भी पूछ सकते हो और आपको सुनकर अचरज होगा कि इस प्रश्न का उत्तर आपके सोच से परे है। कुछ लोगों ने उत्तर निकाला है। जी महोदय, इसका उत्तर आएगा प्लस सिक्स। अद्भुत है, इसका उत्तर आएगा प्लस सिक्स। आइए देखते हैं कैसे। परिभाषा पर गौर करना आप, जो मैं परिभाषा लिखवाई थी, रिमाइंडर एक ऐसी वैल्यू होती है जो एक्स्ट्रा होती है, जिसको घटाने पर हमें एक छोटी संख्या प्राप्त होती है, छोटी संख्या जो पूरी तरह से विभाजित होगी। ध्यान से समझना, माइनस फिफ्टी, आप सॉल्व कैसे करेंगे इसको सीखिए कि सर प्लस सिक्स कैसे आया। माइनस फिफ्टी को सात से डिवाइड किया तो आपने कहा कि सर सात से डिवाइड किया सेवन इंटू सेवन फोर्टी नाइन और रिमाइंडर आया माइनस वन। रिमाइंडर आया माइनस वन। पहले नॉर्मल रिमाइंडर निकालिए, नॉर्मल शेष पर निकालिए कि माइनस वन शेष पर आएगा। लेकिन अभी तो मास्टर ने कहा रिमाइंडर निगेटिव नहीं हो सकता है, पर अगर आपका रिमाइंडर निगेटिव आया तो जिससे आप डिवाइड कर रहे थे उसमें से उसे माइनस करके सॉल्व करोगे और आप कहोगे कि महोदय रिमाइंडर सिक्स है, वो भी प्लस में, छह शेषफल आएगा। अब मैं प्रूफ करके दिखा रहा हूं, अगर समझ में आ जाए कि मैंने प्रूफ करके दिखाया, कैसे दिखाया है तो बढ़िया, नहीं समझ में आए तो नियम जरूर याद रखना, क्योंकि तुम्हें चयन चाहिए, तुम्हें किसी को एक्सप्लेन तो करना नहीं है। इसलिए यहां पर जरा गौर करेंगे कि कैसे उत्तर निकाल सकते हैं।
इधर ध्यान देंगे आप, मैं प्रूव करके दिखा रहा हूं कि माइनस पचास, माइनस पचास, अगर ये तो मैंने कहा कि ये तो हो ही नहीं सकते थे तो ये उत्तर तो होगा ही नहीं। अब ये बच गए थे तो हमने कहा भाई अगर आप वन मानते हैं तो हम अगर बातचीत करें तो माइनस पचास माइनस प्लस वन, अगर हम इसको सॉल्व करेंगे, क्योंकि मैंने आपको एक उदाहरण बताया था कि रिमाइंडर एक एक्स्ट्रा वैल्यू होती है जिसको अगर हम घटा दे तो वो पूरी तरह से डिवाइड होता है। मैंने अपने पहले ही स्लाइड पर इसकी शुरुआत की थी, 75 को 9 से डिवाइड करके समझाया था कि एक छोटी वैल्यू मिलती है जो पूरी तरह डिवाइड होगी। आइए जरा देखना, अगर आप रिमाइंडर को वन लेते, प्लस वन लेते तो ये हो जाता माइनस फिफ्टी वन, और माइनस फिफ्टी वन तो डिवाइड ही नहीं होगा सात से, इसलिए ये रिमाइंडर तो आ ही नहीं सकता था। लेकिन minus fifty minus plus six, तो लाल लालियो जरा गौर तो करो, माइनस फिफ्टी सिक्स मिलेगा और माइनस फिफ्टी सिक्स छोटा है, छोटा है, स्मॉल है, किससे? माइनस फिफ्टी से है, माइनस फिफ्टी से छोटा है, इसलिए माइनस फिफ्टी सिक्स के तहत हम कहेंगे कि यह वैल्यू सात से पूरी तरह डिवाइड होगी। इतना नहीं समझ में आए तो बस मेरा तरीका जरूर सीखना। पुनः रिपीट कर रहा हूं, पुनः रिपीट कर रहा हूं, अगर कोई संख्या माइनस में दी हुई है तो आप उसका नॉर्मल रिमाइंडर निकालेंगे, वो माइनस में आएगा, पर क्योंकि रिमाइंडर कभी माइनस में नहीं हो सकता, इसलिए जिससे डिवाइड कर रहे थे उसमें से उस माइनस वाले रिमाइंडर को हटा देंगे तो आंसर आ जाएगा ओरिजिनल रिमाइंडर। अगर सच में मेरी बात आप तक पहुंच गई है महोदय, तो बताइए minus hundred by seven remainder की वैल्यू क्या होगी? विशाल प्रजापति मेरा बहुत प्यारा लाल कह रहा है कि माइनस पचास को पांच से डिवाइड करे तो क्या होगा? वही होगा जो मंजूर खुदा होगा, पूरी तरह से डिवाइड होगा तो रिमाइंडर जीरो आएगा। कैसा अद्भुत लाल है, माइनस पचास को किसी से भी डिवाइड करो, अगर वो पूरा डिवाइड हो रहा है तो रिमाइंडर ना माइनस है ना प्लस है, जीरो है। क्या बात है, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही खूबसूरत। बहुत बड़ी बात है कि सारे के सारे लोग एक साथ। शिवम टेक्निकल, शिवानी को मत ढूंढो, यहां हमारी वाणी ढूंढ लो, तुम्हारे जीवन के दुखों को समाप्त कर लेंगे।
बहुत ही बढ़िया, आपने माइनस सौ को डिवाइड कर देना चाहिए था, आपने माइनस सौ को सात से डिवाइड किया, सात से डिवाइड कर दिया तो आपका रिमाइंडर माइनस दो आया। आपने कहा सर माइनस दो तो नहीं होगा, पांच आंसर आ जाएगा, पांच आंसर आ जाएगा। एक ट्राई अभी फिर करते हैं, minus seventy five divide by nine, बताइए कि रिमाइंडर की वैल्यू क्या होगी। Minus seventy five divide by nine. और जो लोग कह रहे हैं कि समझ में नहीं आ रहा है, मुझे बताओ समझना क्या है। अरे जीवन इतना सरल है, नम nine into eight seventy two, remainder minus तीन आया, मैंने मना कर दिया कि माइनस नहीं आएगा, मैंने सिखाया माइनस में आए तो घटा देना, ये समझ में नहीं आ रहा है। खोपड़ी इतनी छोटी तो नहीं हो सकती कि ये दो स्टेप नहीं सीख सकते, और नहीं हो सकता ये दो स्टेप तो भूल जाओ बड़े सपने, तुमसे नहीं हो सकता है फिर यूपीएससी यूपीएससी। ये दो स्टेप नहीं सीख पा रहे, ये संभव ही नहीं है कि ये कोई विद्यार्थी मुझसे कहे कि सर मेरे समझ में नहीं आ रहा है। अरे मास्टर कर क्या रहा है, डिवाइड किया, जो बच गया था उसे लिख दिया। भाई नाइन इंटू एट सेवेंटी टू, बहत्तर हुआ, तीन बच गया माइनस वाला, मैंने माइनस तीन हटा दिए नीचे से, यह भी नियम सिखा था, सिक्स आना चाहिए। और नहीं हो सकता है तो रियल में भूल जाइए, तुम्हारी औकात नहीं और तुम सही व्यक्ति भी नहीं हो यूपीएससी के लिए, क्योंकि दो स्टेप ना सीख सके वो क्या खाक डिस्ट्रिक्ट में सही डिसीजन ले पाएगा? सीखना तो पड़ेगा। फिर से ट्राई करिए, minus three thousand divide by eight thousand, बताइए रिमाइंडर का मान क्या होगा। देखे कितने लोग समझ पाते हैं।
एक लाली कह रही क्या रोज क्लास होगी क्या? अरे आज हुई उसको तो देख लो। मतलब ये कैसे लोग हैं, जब मान लो आज खाना मिला तो भाई रोज मिलेगा क्या? अरे आज का जीवन देखो, किसे पता भविष्य कहाँ है, किसे पता कल जीवन में क्या होगा। इसलिए ज्यादा जरूरी है कि वर्तमान में जीवन जिए ना। अभी सीखने का मौका मिल रहा है, सीखिए, आगे बढ़िए। और मैंने टाइम टेबल क्लास के शुरुआत में दे दिया है किस दिन CSAT के Number System की क्लास होगी। क्या बात है, बहुत बढ़िया। आंसर आएगा कि पांच हजार रिमाइंडर होगा, पांच हजार। क्योंकि क्योंकि सर ऐसा क्यों? अभी नियम बताया था दूसरा मैंने, यदि ऊपर वाली वैल्यू छोटी है नीचे वाले से तो वो एज इट इज रिमाइंडर होता है। तो आपने कहा कि सर ऊपर वाली वैल्यू छोटी है तो as it is remainder minus तीन हजार आया, पर वो तो माइनस में है सर। अभी तीसरा नियम बताया माइनस तो हो ही नहीं सकता था, तो अच्छा माइनस नहीं हो सकता था तो उसको घटा दो, हम कहेंगे कि रिमाइंडर का मान पांच हजार आ जाएगा, रिमाइंडर की वैल्यू पांच हजार हो जाएगी। सीखना तो पड़ेगा, एक ट्राई और करिए। और अद्भुत सवाल है, मैं आपको दावा कर सकता हूं आपके पास एक ऐसा प्रश्न है जो हवाबाजी करे, गणित जैसे विषय में फेंक दो, एक दो दिन नहीं पंद्रह बीस दिन तक मुलाकात नहीं करेगा तुमसे। एक ट्राई और करिए, देख लेते हैं सच में समझ में आया है कि केवल कॉपी पेस्ट कर रहे हैं। Minus four hundred divide by eleven, आपको बताना है रिमाइंडर कितना होगा। रिमाइंडर की वैल्यू क्या होगी, शेष फल का मान क्या होगा, ज्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रश्न पर जरूर गौर करते चलेंगे कि प्रश्न क्या पूछ रहा है। एक आ गया लाल जो पुनः यही कमेंट्स कर रहा है कि भाइयों अपनी पत्नियों को ना पढ़ाना। हां तो भाई अब उसके पति को पढ़ाएगा, क्योंकि भाई को तो अब कोई और मौका नहीं मिला। कोई एक मुद्दा बस ट्विटर पर आ जाए, हम पूरे परिणाम निकाल देंगे। अगर ऐसे ही गंदे परिणाम निकालते चले जाएंगे तो फिर करेंगे क्या हम?
कोई एक घटना के आधार पर लालिया मेरे पास मैसेज कर रही है कि सर हमें घर वाले कह रहे हैं कि क्यों पढ़ाए, तुम भी ऐसा करोगे, तो सारे परिवर्तन सबके साथ एक जैसे होने वाले होते पृथ्वी पर, तो अलग अलग जीव के रूप में क्यों अवतरित हुए होते। तो अपने पढ़ाई पर फोकस करिए, दूसरों की पढ़ाई में मदद करिए, और इस तरीके के विचार कि केवल एक घटना के कारण आप अच्छे कार्य छोड़ देंगे, इतने गंदे थॉट तो मत रखिए। माइनस चार सौ ग्यारह से डिवाइड कर दीजिए लाल लालियो, ग्यारह से माइनस में है समझ लीजिए, तो ग्यारह से तीन बार डिवाइड हुआ थर्टी थ्री, फिर ग्यारह से डिवाइड कर दिया छह बार सिक्सटी सिक्स, तो चार रिमाइंडर आया, वो माइनस में लिख दिया माइनस चार। हमने कहा ये तो हो ही नहीं सकता है, तो माइनस चार का मतलब हो जाएगा कि रिमाइंडर आना चाहिए था सेवन, रिमाइंडर आना चाहिए था सेवन। बिल्कुल बिल्कुल। और मैं कहूंगा कि ज्यादा दूसरों के मामले में इंटरफेयर करने से जरूरी है कि हम अपने दुखों को दूर करें, अपने दुखों पर ज्यादा गौर करें। क्या तीसरा कंसेप्ट क्लियर है? मैं तीनों कंसेप्ट रिपीट कर रहा हूं। पहला, रिमाइंडर के प्रश्नों में सरलीकरण की अनुमति नहीं होती। अगर सरलीकरण किया, सिंप्लीफिकेशन किया, तो रिमाइंडर में आपको उतना मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। दूसरा, रिमाइंडर के प्रश्नों में यदि ऊपर की वैल्यू छोटी है तो रिमाइंडर हमेशा ऊपर की वैल्यू के बराबर होगा। तीसरा, रिमाइंडर कभी निगेटिव नहीं हो सकता है, और अगर रिमाइंडर निगेटिव है तो आपको उसे भाजक से, डिवाइजर से घटाना चाहिए, तब जाकर आप सही रिमाइंडर तक पहुंच पाएंगे, क्योंकि वो परिभाषा को फॉलो करेगा। बहुत बढ़िया। हमारा एक लाल कह रहा है कि भाई आलोक मौर्य पे नहीं, चंद्रगुप्त मौर्य पे ध्यान दो, क्योंकि उस पर सवाल आएगा। क्या बात है, बहुत अच्छी बात है, बहुत ही बढ़िया। और यही चीज होनी चाहिए, आप मौर्य काल पर ध्यान दो, आप मौर्य काल के साथ चंद्रगुप्त मौर्य पर ध्यान दो। आलोक मौर्य तो हर दिन आएंगे, हर दिन जाएंगे, पर चंद्रगुप्त मौर्य अब पुनः वापस नहीं आएंगे।
इसलिए ज्यादा जरूरी है कि आप अपनी तैयारी पर गौर करो, आप अपने जीवन के दुखों पर गौर करो। दूसरों के जीवन के दुखों पर चर्चाओं से अपने दुखों में परिवर्तन नहीं आएगा। अपने दुखों को दूर करने के विकल्प ढूंढो, अपने लिए बेहतर करने का समय निकालो। दूसरों की जिंदगी में इंटरफेयर करके कुछ मिलने वाला नहीं है। थोड़ा तुम्हें आनंद की अनुभूति निंदा रस के कारण जरूर आ जाएगी। चौथे कंसेप्ट पर आते हैं। एक लाल कह रहा है कि सर एथिक्स में प्रश्न बनेगा। बिल्कुल मैं समझ गया, किसी छपरी मास्टर के साथ ये जुड़ा है लाल कि देखा अब ऐसा सवाल एथिक्स में भी बनाया जाएगा। जैसे कि वो पेपर बनाने वाला व्यक्ति बहुत आहत हो चुका होगा क्योंकि उसने अपनी जिंदगी में ऐसी कोई घटना देखी नहीं होगी, क्योंकि वो बहुत ही निम्न कोटि का इंस्टाग्राम देखने वाला छपरी व्यक्ति होगा जो कि उस तरीके के वीडियो के माध्यम से सवाल बनाएगा। क्या मानसिकता है, अद्भुत अद्भुत। इस पर गौर करिएगा। चौथा कंसेप्ट पर आ रहे हैं और चौथा कंसेप्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, बहुत ही महत्वपूर्ण कंसेप्ट है। यदि किसी प्रश्न में, यदि शेषफल के प्रश्नों में, शेषफल के प्रश्न में समीकरण ए की ए प्लस वन की पावर एन दी गई है और उसे ए से डिवाइड किया जा रहा है। समझा नहीं सर मैं, सिंपल सा, नीचे जो वैल्यू है उससे एक ज्यादा वैल्यू ऊपर है, नीचे 10 है ऊपर 11 होगा, नीचे 11 है ऊपर 12 होगा, नीचे 20 है ऊपर 21 होगा। नीचे जो है उससे एक ज्यादा यदि ऊपर है और उसकी पावर कितनी भी हो, कितनी भी हो, कितनी भी हो, इरिटेट हो सकते हैं, फिर भी सुनना, शेषफल एक ही आएगा। Remainder is always equal to one. Remainder का मान हमेशा एक ही आएगा। दो की पावर 100 बटे में दो की पावर की जगह तीन की पावर लेते, क्योंकि फिर दूसरे कंसेप्ट पर आएंगे इस पर। तीन की पावर 100 बटे में दो, तीन की पावर 1000 बटे में दो, तीन की पावर 2480 डिवाइड बाय 2, 3 की पावर 111 डिवाइड बाय 2। मेरे लाल लालियों, कुछ भी आ जाए, कुछ भी, कुछ भी, कुछ भी, सभी का एक ही भगवान, सबका मालिक एक। रिमाइंडर आएगा 1, शेषफल आएगा 1। पुनः रिपीट कर रहा हूं, नीचे की संख्या की तुलना में ऊपर की संख्या यदि एक अधिक है, ऊपर की संख्या यदि एक अधिक है तो शेष फल का मान हमेशा एक होगा। मैं प्रूफ करके दिखा देता हूं, प्रमाणित करके दिखा देता हूं। एक क्यों आएगा, एक लाल लाली कह रही है एक क्यों आएगा सर, दूसरा भी तो आना चाहिए, एक ही आएगा लाली। आइए देखते हैं, तीन की पावर एक डिवाइड बाय दो, थ्री बाय टू, रिमाइंडर आया वन, शेषफल एक आया। शेषफल दो से एक बार कट हुआ, समझ रहे हैं ना सभी लोग, गरीब लोग खास करके ध्यान देंगे, मानसिक गरीब बोल रहा हूं मैं, नहीं तो नीचे कमेंट्स करोगे कि सर आपको गरीबों से बड़ी तकलीफ है। मानसिक भी गरीबी होती है जीवन में, मानसिक गरीबी पर मेरा आरोप है, वो आर्थिक गरीबी है जो गरीबी के बारे में आप सुनते, मैं मानसिक गरीबी पर ज्यादा विचार करता हूं। ये दुख दूर क्यों नहीं होता, ये रिमाइंडर की बात कर रहा हूं मैं। ये रिमाइंडर तीन की पावर दो, नौ बटे में दो, रिमाइंडर एक, चेक करके देख सकते हो। तीन की पावर तीन, सत्ताईस बटे में दो, रिमाइंडर एक। कोई भी पावर लेकर आ जाओ, कोई भी पावर। अब मैं इसका प्रूफ दिखा रहा हूं, ये पहला एक और प्रूफ, नहीं तो आप कहेंगे सर तीन दो में लागू होगा, बाकी में नहीं, सब में लागू होगा। सेवन की पावर वन बाय सिक्स तो रिमाइंडर आएगा वन। सेवन की power two divide by six, forty nine by six, remainder आएगा वन। आप सेवन की पावर थ्री करके देख लो, थ्री फोर्टी थ्री, तब भी रिमाइंडर आप देखोगे कि वन ही आ रहा होगा, वन ही रिमाइंडर आएगा। और ऐसा कुछ भी देख लो, बस नियम क्या याद रखेंगे सर, नियम नीचे जितनी वैल्यू है नीचे उससे एक वैल्यू ज्यादा ऊपर होनी चाहिए, फिर उसकी पावर कितनी भी हो, कितनी भी पावर हो, रिमाइंडर हमेशा हमेशा एक ही आएगा। एक लाल पूछ रहा है कि मैं अपनी पत्नी को बाहर पढ़ाने भेजूं या नहीं, तो ये पुरुष मानसिकता है। भेजू मतलब कहीं ना कहीं वो व्यक्ति अपने आप को कह रहा है कि देखा मेरे निर्णयों पर तय है मैं किसे भेजूंगा और किसे नहीं। मैं कहूंगा कि अगर थोड़े से मानवीय गुण बचे हो तो आप ये सोचिए कि क्या वे आपके अंतर्गत गुलामी का जीवन जी रहे हैं कि जो आपकी अनुमति के बाद चीजें चलेगी।
थोड़ा सा तो मानसिकताएं बदलिए। आपका जीवन उनके साथ है, लेकिन आप उनको अपने अधीन नहीं मान सकते हैं। वापिस जीवन पर आते हैं। पॉलिटी की अगली क्लास मैंने जैसे बताया कि थोड़ा टाइम लगेगा, 15 दिन 20 दिन अभी और लगेंगे, पर मैं पॉलिटी आपका बहुत अद्भुत कर दूंगा। जिन्होंने नहीं क्लास देखी वो सभी लोग पुनः देख लीजिएगा। इधर वापिस आइए सवाल पर, मैं देखो कितने लोग सच में समझ पाए हैं। 24 की पावर 798 डिवाइड बाय 23, तेजी से कमेंट्स करके बताइए कि रिमाइंडर क्या होगा। ठीक है, अब आपको एक चीज तो समझ में आ गई ना, एक बात तो समझ में आ गई कि जितना नीचे वैल्यू रहेगी उससे एक ज्यादा होगा तो मैं उत्तर निकाल पाऊंगा। कभी-कभी एग्जामिनर जानबूझकर ऐसा सवाल बनाएगा कि जो इस इक्वेशन में सेट हो सकता है, अगर आप ध्यान से देखें तो। इधर ध्यान देना सभी लोग, एक नई चीज सिखा रहा हूं इसमें। अब मान लीजिए कभी-कभी एग्जामिनर क्या करता है, 4 की पावर 24 बटे में 15, 4 की पावर 24, 4 की पावर 24 डिवाइड बाय 15, और हमसे वो गंदा व्यक्ति पूछ रहा है कि बताओ बताओ शेषफल क्या होगा, टेल मी द रिमाइंडर। तो ध्यान से सुनेंगे, ध्यान से सुनेंगे, उत्तर मत बताओ, समझो पहले मेरी बात, ध्यान देना मेरे कंसेप्ट पर। मैंने तो बस ये सिखाया कि देखो बेटा नीचे जो है ना उससे एक ज्यादा होना चाहिए, मतलब नीचे 15 है तो ऊपर 16 होना चाहिए तो ही मैं उत्तर निकाल सकता हूं, नीचे 15 है तो ऊपर 16 होना चाहिए तभी मैं बता सकता हूं। इसलिए, इसलिए क्या मैं इसे 16 में बदल सकता हूं? क्या ये पॉसिबिलिटी है कि यहां मैं 16 लिख सकूंगा किसी तरीके से, गणित के किसी तरीके से मैं उसे 16 लिख सकूंगा? तो आप में से कुछ लोगों ने कहा जी सर। अब जरा ध्यान से समझना, 4 का स्क्वायर, 4 का क्यूब, 4 की पावर 4, अगर आपको याद है तो बहुत ही बढ़िया, नहीं है तो याद कर लो, नहीं तो जीवन के दुख दूर नहीं होंगे। हमें पता है कि 4 की पावर 2 में 16 आ सकता है, 4 की पावर 2 में 16 आ सकता है।
तो मैं यहां चार की पावर डबल करना चाहता हूं, डबल। तो मैंने क्या किया, ध्यान से समझना, ये सीखना है आपको कि सर चार की पावर दो लिख दीजिए फिर, पर जब मैं चार की पावर दो लिख रहा हूं वहां तो चौबीस लिखा हुआ है, चौबीस ही आना चाहिए, तो उसको डबल लिख के आधा कर देंगे ओरिजिनल पावर को, तो वो बारह हो जाएगा। ऐसा भी गणित होता है, इसको सीख लीजिएगा। अगर किसी x की पावर m और उसकी होल पावर n है तो गणित कहता है, गणित मैं नहीं कहता हूं, ये गंदा गणित कहता है कि m इंटू एन हो जाता है, मतलब x की पावर mn हो जाएगा, m गुना में n हो जाएगा, मतलब दो गुना बारह हो जाएगा, वही चौबीस आ जाएगा। मैं पुनः रिपीट कर रहा हूं, पुनः रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से सीखना ये तरीका। मान लेते हैं कि दो की पावर अट्ठाईस था, तो इसको मैं ऐसा भी लिख सकता हूं, दो की पावर दो लिख दिया और इसको आधा करके ऊपर लिख दिया ताकि वही अट्ठाईस वापिस मिल सके मल्टीप्लाई से। मान लेते हैं कि दो की पावर छब्बीस था, तो मैंने दो की पावर दो लिख दिया और, और लाल लालियो यहां तेरह लिख दिया, क्योंकि दो से डिवाइड करके ये वैल्यू आ जाएगी। मान लीजिए कि दो की पावर, दो की पावर सत्ताईस था और मुझे ऐसा लिखना है तो सीख लीजिए, ऐसा कर सकते इसको भी। दो की पावर सत्ताईस मतलब दो सत्ताईस बार है, तो एक दो को बाहर निकालो, कहो कि भाई तुम दो के कारण वो दो से डिवाइड नहीं हो रहा है, एक दो को बाहर निकाल दो और अब लिख दो दो की पावर छब्बीस। सर क्या ऐसा लिख सकते हैं? जी भाई, ये गणित कहता है x की पावर m इंटू एक्स की पावर n, तो x की पावर m प्लस n। ऐसा मैं नहीं कहता, ऐसा ये गंदा गणित कहता है कि ऐसा करोगे तो ये नियम लागू होता है, कक्षा सातवीं आठवीं में आता है। कोई बात नहीं, तुम्हें नहीं पता था, आज पता चल गया। तो हम इसको लिख सकते थे दो गुना दो की पावर छब्बीस, दो गुना उनतीस को मैं लिख सकता था दो गुना दो की पावर अट्ठाईस। क्यों ऐसा कर रहे हैं सर आप? ताकि उसको डिवाइड करना इजी हो जाए। घबराना नहीं अभी, घबराना नहीं अभी। तो फिर, तो फिर हमने कहा कि प्रश्न क्या था भाई, प्रश्न पर वापिस आइए। प्रश्न था चार की पावर सत, चार की पावर चौबीस बटे में पंद्रह। मैंने कहा भाई मैं पंद्रह उत्तर नहीं दे सकता, मुझे तो बताओ नीचे पंद्रह तो ऊपर सोलह हो, तो मैंने चार की पावर दो उसकी होल पावर बारह लिख दी, क्योंकि दो से डिवाइड हो जाएगा ये, और मैंने सॉल्व कर दिया सोलह की पावर बारह बटे पंद्रह, और मैंने कहा कि अब रिमाइंडर एक ही आएगा, अब रिमाइंडर एक ही आ सकता है।
बताना लाल लाली। थ्री की पावर twenty two by eight, remainder क्या आएगा, रिमाइंडर क्या रहेगा? हाँ, एक शालू नाम की लाली कह रही है कि पेपर में इतना याद नहीं रह सकता, तो मत करो बेटा तैयारी, जीवन का आनंद लो, गोल्डन टाइम पीरियड में हो, जिनसे याद रहे वो तैयारी करे, जिनसे नहीं होता है वो तैयारी छोड़े, क्योंकि क्या करोगे फिर यूपीएससी की तैयारी करके जब चीजें याद नहीं रहती। अट्ठाईस तो विषय है, अट्ठाईस विषय है, मैथमेटिक्स जैसा एक बड़ा सब्जेक्ट है और ये याद नहीं रह सकता है तो फिर क्या याद रहता है कि सुबह खाना कब खाना है और शाम को कब खाना है। अद्भुत है लाली। तो हमने लिखा कि सर इसको तीन का स्क्वायर लिख दीजिए, क्योंकि नौ लाना है, नीचे आठ है तो ऊपर नौ लाना है। अभी नियम बताया, नीचे जितना है उससे एक ज्यादा ऊपर लाना है, और आपने उसे ग्यारह कर दिया क्योंकि ग्यारह गुना दो बाईस, दो से डिवाइड करेंगे तो वापिस वहां पर आप लिख सकते हैं ये नौ की पावर ग्यारह बटे आठ, नियम के अनुसार बदल गया तो उत्तर आ जाएगा कि रिमाइंडर वन होगा। अब ये मत सोचना कि सर अच्छा हर बार रिमाइंडर वन होता है, नहीं, ऐसा नहीं है। अभी जीवन में दुख आ सकता है आपके अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि हर बार रिमाइंडर वन ही होता है। फाइव की पावर थर्टी वन, बताओ कि रिमाइंडर की वैल्यू क्या होगी। आज का आखिरी और खूबसूरत सवाल। बिल्कुल क्लास इलेवन में आठ सब्जेक्ट लिया तो कोई गलत थोड़ी है। बिल्कुल कुछ लोग वन कह रहे हैं। आइए जरा ध्यान से सीखना। जैसे ही कठिनाई बढ़ी कि लोग भागने लगेंगे, उस समय तुम्हें खड़े रहना है, ताकि तुम्हें दुनिया को दिखाना है मैं लड़ने में विश्वास करता हूं, भागने में नहीं। कुछ लोग देखना तेजी से गायब हो रहे हैं क्योंकि अब मस्तिष्क की सीमाओं का उल्लंघन, उन्हें लॉलीपॉप चाहिए, अच्छा अच्छा बस उत्तर आ गया, बस उत्तर आ गया, ये ऐसे ही तो चाह रहे थे। और ऐसे लोगों को पसंद होते हैं वे महान शख्स जो अपने टाइटल में डालेंगे जानिए मात्र तीन मिनट में CSAT के ट्रिक्स, और व्यक्ति भागते चला जाएगा। इधर ध्यान देना, यहां पर हम जानते हैं कि नीचे 24 है तो हमारा मकसद है ऊपर 25 लाना। मैंने कहा भाई 25 लेकर आओ, तो आपने कहा सर 5 का स्क्वायर इसको 2 से डिवाइड हो ही नहीं रहा ये। तो हमने कहा कोई बात नहीं, अगर ये नहीं हो रहा है तो ऐसे मत करो, एक पांच बाहर निकाल दो। एक पांच से कहो तुम 31 लोगों में एक पांच अलग आ जाओ, तो भाई ये 31 लोग बट नहीं रहे हमसे दो दो भागों में, आप पांच एक अलग आ जाओ, एक पांच अलग आ गया। फिर बचा क्या भाई, बच गया पांच तीस बार, क्योंकि एक पांच आ गया बाहर। अब आपने 24 से डिवाइड किया, उस एक पांच को अलग कर दो और अब उसको लिखो पांच की पावर दो, दो से कट जा रहा है आसानी से पंद्रह, तो नीचे डिवाइड चौबीस, फिर सॉल्व कर दो तो ये हो गया पांच का स्क्वायर पच्चीस की पावर पंद्रह। अभी मैंने आपको बताया था कि यहां पर यहां पर आप रिमाइंडर वन निकालेंगे और इसको तो छोटा वैल्यू है तो रिमाइंडर उतने के बराबर आ जाएगा। तो यहां का रिमाइंडर पांच, यहां का रिमाइंडर वन, इस पूरे रिमाइंडर का मल्टीप्लाई पांच बटे चौबीस, और मैंने आपको बताया ऊपर की वैल्यू छोटी हो तो फाइनल रिमाइंडर उतने के बराबर ही होगा, अंतिम रिमाइंडर पांच ही आएगा। इस सवाल में अगर कठिनाई लग रही हो तो एक बार पुनः देख लीजिए, एक बार पुनः बता रहा हूं, हमारा मेन मकसद है नीचे की तुलना में एक वैल्यू ज्यादा ऊपर, नीचे 24 दिमाग में आए 25, मैंने कहा 25 5 के स्क्वायर में आता है क्या? आपने कहा जी आता है। तो आने के लिए वो 31 के दो हिस्से होने चाहिए थे जो नहीं हो पाए, तो मैंने 31 में से एक पांच को कहा तुम जरा साइड में आओ तो तुम्हारे कारण कट नहीं रहा है। बाकी 30 को मैंने कट किया तो 15 15 में दो हिस्से बन गए, तो मैंने 5 गुना 5 का स्क्वायर 15 लिखा, वो 25 लिख दिया गया। रिमाइंडर अब इसका 1 आ जाएगा और यहां का रिमाइंडर वो एज इट इज 5। हमने फाइनली सॉल्व किया तो पांच बटे चौबीस। मैंने नियम दिया था कि अगर ऊपर वाली वैल्यू छोटी है तो नीचे वाली जो वैल्यू होगी, नीचे वाली वैल्यू से आप जब उसे डिवाइड करेंगे तो एज इट इज रिमाइंडर लिख देंगे।
एक और ट्राई करते हैं इसी इस पैटर्न के सवाल को, एक और ट्राई करिए, जरा देखें कितने लोग समझ पाए या नहीं। नीचे से एक वैल्यू ऊपर लाने का मकसद है, बाकी कोई दिमाग में हमारे चीज नहीं है। नीचे से हमेशा एक वैल्यू ज्यादा का दिमाग लगाएंगे हम लोग। 48, 7 की पावर 41, बताइए कि रिमाइंडर की वैल्यू क्या आएगी। 7 की पावर 41 है, वो बहुत बड़ा वैल्यू है और हम उसको कैलकुलेटर से भी सॉल्व करेंगे तो तकलीफ आ जाएगी। बहुत बढ़िया। आप कहेंगे कि सर नीचे 48 है, ऊपर 49 लाना है, वो 7 के स्क्वायर में आएगा, लेकिन 7 के दो हिस्से नहीं हो पा रहे 41 के, एक सात को बाहर निकाल दिया, इसको 40 लिख दिया, 48, फिर आगे बढ़ते गए, फिर इसको 7 की पावर 2 लिख दिया, अब ये 20 में लिखा जा सकता है क्योंकि दो हिस्से हो सकते हैं इसके। अब फिर सॉल्व कर दिया, अब हमारे नियम के अनुसार वहां रिमाइंडर तो 1 ही आ जाएगा, तो हमने वहां 1 रिमाइंडर निकाला और फिर सॉल्व किया तो सात बटे फोर्टी एट, और हमने फाइनली कहा कि रिमाइंडर 7 आ जाएगा, 7 रिमाइंडर आ जाएगा। 5 क्वेश्चन होमवर्क के रूप में दे रहा हूं मैं, 5 क्वेश्चन होमवर्क के रूप में दे रहा हूं, सभी लोग नोट कर लेंगे उन 5 प्रश्नों को।
इन पांचों क्वेश्चनों में आपको बताना है रिमाइंडर क्या होगा। पांचों प्रश्नों को ट्राई करिएगा। इसके आगे भी कराएंगे हम, इसके आगे भी हम पूरी तरह से सॉल्व करेंगे, पर वो क्लास वेनसडे के दिन होगा, बुधवार के दिन होगा। अगली क्लास वेनसडे बुधवार को होगी। तब तक आप प्रैक्टिस करना इसी की, बाकी शेयर लाइक करते चलना, जितने मित्र हैं सबको सूचित करना कि Number System यदि वो करना चाह रहा है तो वो Number System हमारे साथ कर सकता है यहां पर। धन्यवाद। तो नेक्स्ट क्लास में आगे की चर्चाएं करेंगे, नोट कर लीजिएगा। बिल्कुल इकोनॉमिक्स की क्लास भी स्टार्ट हो रही है, मैंने आपको बता दिया था। जिन लोगों को नहीं पता तो क्लास की शुरुआत का स्लाइड देखेंगे, मैंने बताया है कि इकोनॉमिक्स भी हो।